देखो भाई, अगर आपको अपने Xiaomi phone को फुली कन्वर्ट करना है iOS के अंदर तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए है। सबसे पहले स्टेटस बार के आइकॉन्स देखो भाई, आपको कितने बढ़िया iOS के देखने को मिलते हैं। ये जो विजेट्स हैं इनको आप कस्टमाइज कर सकते हो, कैसे करोगे आपको पता चल जाएगा वीडियो के अंदर। उसके बाद यहाँ पे जो आइकॉन पैक है वो आपको Dark iOS का देखने को मिलता है और ये पूरी थीम है ना वो Dark iOS के ऊपर बेस्ड है। यहाँ पर आप जो है सेटिंग का यूआई देख सकते हो, नोटिफिकेशन स्टेटस बार के अंदर आप यहाँ पर टॉगल्स देख सकते हो, कुछ ऐसे मिलेंगे। सेम थीम को अगर आप MIUI 14 में अप्लाई करोगे तो यहाँ पे ग्रीन कलर के आपको टॉगल्स देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पर iOS के प्योर रिसेंट्स आपको देखने को मिलेंगे, जो कि आपको यहाँ पर जो है अप्लाई करना काफ़ी ईजी है। और ये वाला आपको कंट्रोल सेंटर जिसमें three in one control centre रहेगा, उसके साथ डेप्थ इफेक्ट के साथ में आपको यहाँ पर जो है कुछ ऐसी क्लॉक लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन देखने को मिलती है। सभी चीज़ों को कैसे अप्लाई करना है जस्ट इस वीडियो को एंड तक देखते रहना। अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ सब्सक्राइब जरूर से कर सकते हो और वीडियो को प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर से कर देना। चलो सभी चीज़ों को स्टार्ट करते हैं सेटअप करना। आपको जाना है थीम स्टोर के अंदर, उसके बाद थीम्स के अंदर, और जैसे भी आप MTZ file को इंपोर्ट करते हो, या तो आपके फ़ोन में इंपोर्ट बटन है तो आप उसकी हेल्प ले सकते हो, या फिर जो है कोई और चीज़ का आप जो है यूज़ कर सकते हो। तो ये वाला थीम आपको इंपोर्ट करना है, इसको आपको फुली अप्लाई कर देना है, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो। मैं इसको अभी अप्लाई कर रहा हूँ तो थोड़ा सा टाइम लेगा, ये आपका अप्लाई हो जाएगा। फर्स्ट स्टेप हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब अगर आप स्टेटस बार देखोगे ना, इसकी पैडिंग में थोड़ा सा इशू है, इसको कैसे फिक्स करना है वो मैं आपको बताऊंगा। दूसरा थीम आपको गॉड ब्लेस को यहाँ पर डाउनलोड करना है। इसको करना क्या है, आपको लॉक स्क्रीन के ऊपर यहाँ पे जो है सेट कर देना है कुछ इस तरीके से, और इसकी हम लॉक स्क्रीन यूज करेंगे। कैसे इसमें वॉलपेपर सेट करोगे वो मैं बताऊंगा। और अभी अगर आप देखोगे तो इसकी जो पैडिंग है ना स्टेटस बार की वो फिक्स हो चुकी है। बाय डिफॉल्ट आपको थोड़ा सा इशू आ सकता है स्टेटस बार के अंदर। आपको कुछ ऐसा यहाँ पर जो है क्लॉक देखने को मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हो। बेसिकली जो वॉलपेपर है यहाँ पे तीन आपको विजेट्स पूछेगा। अगर आप मीडियम पे जाओगे तो मीडियम चूज कर सकते हो। यहाँ पे स्मॉल विजेट्स का ऑप्शन है, यहाँ पे गॉसियन ब्लर का ऑप्शन मिल जाता है। इसको ऑन करके आप जस्ट जो है नेक्स्ट कर दो, ये विजेट्स आपके आ चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे एक चीज़ और आपको मिलती है, देखो कुछ इस तरीके से यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन पैनल मिलता है। अगर आप इस पे टैप करते हो तो इसका एनिमेशन एक डिफरेंट लेवल पे आपको मिलेगा। अब ये वॉलपेपर अगर आपको पसंद नहीं आता तो आपको सबसे पहले क्या करना है, वॉलपेपर को सेट करना है, जो कि मैं ये वाला यूज़ कर रहा हूँ, iOS का है, और डेफिनेटली आप इसको होम स्क्रीन के ऊपर सेटअप कर लो, कोई प्रॉब्लम आपको यहाँ पे नहीं आएगी। तो ये चीज़ हो चुकी है। जब आप वॉलपेपर चेंज करोगे ना तो भाई उसके साथ आपको ना ये जो विजेट्स है इनको फिर से सेटअप करना ही पड़ेगा, तो देख सकते हो। और यहाँ पे जो मैंने डॉक बार इनेबल कर रखा था उसकी वीडियो मैंने चैनल पे डाल रखी है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में रहेगा, आप इनेबल कर सकते हो बिना रूट किए। इवन आप डायनेमिक आइलैंड को भी यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। तो हमारा ऑलमोस्ट आधा काम हो चुका है। अब बात करेंगे यहाँ पर लॉक स्क्रीन की। तो लॉक स्क्रीन के अंदर मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले तो कुछ ऐसी लॉक स्क्रीन मैंने अप्लाई कर रखी है। इसके लिए बेस्ट सेटिंग क्या करनी है वो मैं आपको बताता हूँ।
आपको थीम कंपोनेंट्स में जाना है, लॉक स्टाइल, और इसके अंदर ना आपको ये वाला जो पासवर्ड है वो एंटर कर देना है। और यहाँ पर आपको अपर लेयर के अंदर ना वॉलपेपर चूज करना होगा। गैलरी के अंदर जाओगे तो मैंने इसका जो है पीएनजी फॉर्मेट बना रखा है। उसके बाद इसी वॉलपेपर का आपको यहाँ पर जो है ये दूसरा जेपीजी फॉर्मेट है, इसको इनेबल करना है। अब देखो आपको नीचे आ जाना है और इसकी सेटिंग्स मैं बताता हूँ जो जो आपको यहाँ पर करनी पड़ेगी। आपको यहाँ पे टू लेयर कर देना है नोटिफिकेशन लेयर के अंदर, जो कि आपको नंबर सेटिंग सेवन के अंदर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो नंबर नाइन है ना, इसमें आपको सब सेटिंग करनी है। सबसे पहले तो इसको चूज करना है इंसर्ट डेप्थ वॉलपेपर, और इसको आप यहाँ पे डिफॉल्ट रख सकते हो। जो डेट स्टाइल है वो मैं नाइन यूज कर रहा हूँ एंड जो यहाँ पे टाइम का स्टाइल है वो मैं फोर यूज कर रहा हूँ। विजेट्स आप कोई भी यूज कर सकते हो, विजेट्स के काफी स्टाइल्स हैं, बट यहाँ पर आपको जो है डिफॉल्ट विजेट्स को सिलेक्ट करना है। लाइव वेदर इफेक्ट आप ऑफ रख देना, जेस्चर इफेक्ट को आपको नन कर देना है जो कि पहले से इनेबल्ड रहेगा। और एक चीज़ आपको और यहाँ पे नीचे करनी है जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको जो है करना होगा स्टैंड बाय के बाद में चार्ज टाइटल, इसको आप ऑफ रख सकते हो, ये डेस्कटॉप के ऑप्शंस आपको मिलते हैं। और उसके बाद आपको नीचे देखने को मिलेगा रेजिडेंट कार्ड स्विच, इसको ऑफ ज़रूर से कर लेना। एंड कंट्रोल सेंटर स्विच है ना, इसको आप ऑन कर लेना। ये आपका कहाँ पे काम करेगा मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आपको एक iOS 17 का कंट्रोल सेंटर भी प्री इंस्टॉल्ड मिल जाता है थीम के अंदर, जो कि आप यूज़ कर सकते हो। और ऐसी लॉक स्क्रीन आपकी यहाँ पर सेटअप हो जाएगी। और इसका जो इफेक्ट है वो आप देख सकते हो, डेप्थ इफेक्ट भाई काफ़ी ज़्यादा बढ़िया आपको देखने को मिल जाएगा। लॉक स्क्रीन हो चुकी है, ये सब हो चुका है। अब देखो भाई, ये जो थीम है ना जो मैंने गॉड ब्लेस बताया, ये आपको थीम स्टोर के ऊपर मिल जाएगा। मैंने इस पे वीडियो भी डाल रखी है, तो आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हो। अब ये जो कंट्रोल सेंटर है इसके लिए आपको रूट करना पड़ेगा, इसके ऊपर भी वीडियो मैंने डाल रखी है। ये वाला कंट्रोल सेंटर आपको देखने को मिल जाता है, इसको जस्ट आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद आप देखो क्या कुछ नहीं कर सकते, मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे कुछ टॉगल्स ऐड करने पड़ते हैं जो कि आपको मैंने बताया था वीडियो के अंदर। तो देखो कुछ ऐसा आपको लुक मिल जाएगा। अगर मैं दूसरा लेआउट पे है ना उस पे टैप करता हूँ तो यहाँ पे मेरे को कुछ ऐसा लुक देखने को मिल चुका है। अगर मैं फर्स्ट वाले को यहाँ पे ऑफ करता हूँ तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसा लुक देखने को मिल जाता है। तो डिफरेंट डिफरेंट वे से आप इसको कस्टमाइज कर सकते हो भाई, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ आपको मिलती है। इवन यहाँ पर जो वेदर है इसको अगर आप ऑन करोगे तो यहाँ पे आपको वेदर भी एक फॉर्मेट के साथ देखने को मिल जाएगा। तो ये कंट्रोल सेंटर का कमाल है। अब रही बात आपको यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ कुछ इस तरीके से आपको iOS के जो है रिसेंट्स मेन्यू भी मिल जाएंगे। ये रूटेड यूजर्स के लिए है, आधा थीम रूटेड यूजर यूज़ कर सकते हैं, आधे के लिए यहाँ पे जो है मैं बता देता हूँ नॉन रूटेड यूजर ट्राई कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया है। और आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके से देखने को मिल जाता है। यहाँ पे मैसेजिंग जो कॉलिंग वाला जो डायलर है वो कुछ ऐसा मिलेगा। और ये जो रिसेंट्स की वीडियो है ना वो मैंने कल अपलोड की थी, तो जितनी भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, आप यहाँ पर वीडियोस को वॉच कर सकते हो।